नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक एंटीबायोटिक दवा के बारे में, clavam 625, clavam 625 ये किस प्रकार के दवा है, बात करेंगे सॉल्ट कंपोजिशन क्या है इसके अंदर, ये भी बताएंगे कि clavam 625 कब दिया जाता है, क्यों प्रिस्क्राइब किया जाता है, बात करेंगे कि clavam 625 की side effect क्या है और ये भी जानेंगे कि इसकी इफेक्टिविटी कितना है और बताएंगे आपको कि अगर आपको clavam 625 नहीं मिलता है तो उसके बदले में इंडियन ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स क्या है आपके सामने। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो पहली चीज आपको बता देते हैं कि clavam 625 एक प्रकार की एंटीबायोटिक दवा है। अब एंटीबायोटिक का मतलब ये होता है कि एक प्रकार की दवा जो बैक्टीरिया को मारे, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में इसको दिया जाएगा। अब बात करते हैं clavam 625 के सॉल्ट कंपोजिशन के बारे में। इसमें दो प्रकार के सॉल्ट है, एक तो है Amoxicillin, वही प्राइमरी एंटीबायोटिक है यहाँ पे Amoxicillin 500 मिलीग्राम, और उसके साथ 125 मिलीग्राम का आता है क्लेवुलिनिक एसिड और clavulanate भी बोलते हैं उसको। अब देखो, क्लेवुलिनिक एसिड Amoxicillin के साथ इसीलिए दिया जाता है ताकि बैक्टीरिया में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस ना ग्रो हो पाए, क्योंकि ये जो दवा है Amoxicillin, जिस प्रकार के दवा है उसके खिलाफ बैक्टीरिया एक तरीका ढूंढ लेता है सर्वाइव करने की, बचने की, तो उस चीज को ना कर पाए बैक्टीरिया, इसीलिए क्लेवुलिनिक एसिड उसके अंदर दिया रहता है। इसीलिए 500 मिलीग्राम का Amoxicillin और 125 मिलीग्राम का क्लेवुलिनिक एसिड दिया जाता है। और ये सिर्फ clavam नहीं है, मार्केट में आपको हजारों ऐसे दवा मिल जाएंगे जहां पे Amoxicillin 500 मिलीग्राम और क्लेवुलिनिक एसिड 125 मिलीग्राम, टोटल 625 मिलीग्राम का एंटीबायोटिक मिलता है। अब बात करते हैं कि ये दवा clavam 625 की मोड ऑफ एक्शन क्या है, कैसे ये दवा काम करता है। ये एक एंटीबायोटिक है तो जाहिर सी बात है ये बैक्टीरिया को मारता है, मगर किस हिसाब से बैक्टीरिया को ये मारता है? बैक्टीरिया की जो कोशिका है, सेल, उसके चारों ओर सेल वॉल होता है। जैसे कि दीवार है हमारे घर के बाहर, वैसे इसके शरीर के बाहर भी एक दीवार है, उसको सेल वॉल बोलते हैं। तो सेल वॉल को अगर बैक्टीरिया ठीक से मेंटेन नहीं कर पाएगा तो ऑटोमेटिकली वो मर जाएगा। तो यहाँ पे सेल वॉल सिंथेसिस, बैक्टीरिया को सेल वॉल तैयार करने से रोकता है Amoxicillin, यहाँ पे Amoxicillin एज एन एंटीबायोटिक, तो इसीलिए Amoxicillin दिया जाता है जो कि बैक्टीरियल सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करता है, बंद करता है ताकि बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाए और मर जाए। उसके साथ साथ ये जो क्लेवुलिनिक एसिड दिया जाता है ये बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर के तौर पे दिया जाता है। बीटा लैक्टामेज एक प्रकार के ऐसा एंजाइम है जो बैक्टीरिया तैयार करता है, जो कि Amoxicillin को डिस्ट्रॉय कर सकता है, उसके इफेक्टिविटी को नलीफाई कर सकता है। मगर यहाँ पे क्लेवुलिनिक एसिड होने से ये बीटा लैक्टामेज ये बना नहीं पाता, बीटा लैक्टामेज का फंक्शन जो है, काम जो है नहीं हो पाता, तो इसीलिए दो एक साथ एक साथ एज ए कॉम्बिनेशन दवा दिया जाता है। अब बात करते हैं कि ये clavam 625 किस प्रकार की इंफेक्शन में दिया जाता है। हर एक प्रकार की इंफेक्शन में ऑलमोस्ट clavam को इस्तेमाल कर सकते हैं हम। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में, जो कि आपके आ, जो क्या बोलते हैं इसको, रेस्पिरेशन की हमारे जो ट्रैक्ट है वहां पे, आ, उसके साथ साथ excretory system, UTI, urinary tract की कोई भी प्रकार की इन्फेक्शन हो, आपकी स्किन में कुछ इन्फेक्शन हो, टिश्यू में कुछ इन्फेक्शन हो, ऑपरेशन सर्जरी के बाद एक टिश्यू में कोई इन्फेक्शन हो, वहां पे हर एक प्रकार के, अगर कहीं पे घाव हो चुका है कट लगने के बाद, तो इस प्रकार की इन्फेक्शन में, इनफैक्ट दांतों के लिए भी, दांतों के इन्फेक्शन के लिए भी clavam 625 को इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं कि clavam 625 के side effect क्या है। देखो clavam के side effect के बारे में बात करें तो यहाँ पे अगर ज्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक आप लें तो हो सकता है कि उससे डायरिया हो। अपार्ट फ्रॉम that हो सकता है कि आपको एक उल्टी जैसा फीलिंग हो या फिर उल्टी हो, और उसके साथ अगर आप Amoxicillin से एलर्जिक हो तो आपको रैश और एलर्जी के सिम्टम हो सकता है। अब बात करते हैं कि clavam की इफेक्टिविटी के बारे में। देखो clavam मैंने बहुत इस्तेमाल किया, मेरे आ, मैंने इस्तेमाल किया बहुत बार, बहुत दफा मुझको इस्तेमाल करना पड़ा सेल्फ खुद के लिए, तो उस हिसाब से मैं कहूंगा कि बहुत अच्छा काम करता है और side effect भी मुझे बहुत कम लगता है। देखो ये Amoxicillin clavulanate एसिड के अलग अलग ब्रांड आपको मिल जाएंगे इंडियन मार्केट में, बहुत सारे ब्रांड्स हैं, उनमें से हो सकता है कि आपको कुछ ब्रांड का जो दवा वो ज्यादा सूट करे over the others, although same composition है, मगर ये होता है, बिल्कुल ही होता है, क्योंकि एक medicine की 80% जो है वो ब्रांड जेनेरिक चीज से बनता है और 20% वो अलग, वो जो है उस डिफरेंस के वजह से वो अलग अलग होता है। और यहाँ पे भी इसमें आ, वो अलग बात है। clavam मेरे लिए बहुत सूटेबल था, मैं बहुत दफा इस्तेमाल किया, बेनिफिट मुझे मिला, तो इफेक्टिविटी के मामले में बहुत अच्छा है। मगर याद रखना कि इसका जो किसी भी प्रकार के एंटीबायोटिक हो उसका जो डोजेज है वो प्रॉपरली आपको कंप्लीट करना चाहिए। Without completion of the dosage आप uh, इसको लेना आपको बंद नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं कि clavam 625 अगर आपको नहीं मिलता है तो और कौन सी ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स आपको मिलेगा इंडियन मार्केट में और कौन सी ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स आप ले सकते हो। आपके सामने ये स्क्रीन पे देखो ऑगमेंटिन बोल के आता है, मॉक्सिकाइन सीवी, एमॉक्सिक्लैव, इंडक्लैव, मेगामॉक्स सीवी, हर एक प्रकार के ऐसे दवा है, सौ सौ ऐसे नाम आपको गिन सकते हैं और बड़े बड़े ब्रांड, हर एक ब्रांड ये दवा को बनाते हैं, क्योंकि ये जो दवा है ना, ये एकदम एक तुरुप का इक्का आप बोल सकते हो। किसी भी प्रकार की इंफेक्शन हो जाए, डॉक्टर की पहले प्रेफरेंस रहता है Amoxicillin clavulanate एसिड ट्राई कर लेना। खास करके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की इंफेक्शन में, यूरिनरी ट्रैक्ट के इंफेक्शन में, सॉफ्ट टिश्यू की इंफेक्शन में बहुत बार ये इस्तेमाल होता है। और कहीं पे घाव होना, यहाँ पे प्राइमरी एंटीबायोटिक के तौर पे ये इस्तेमाल होता है, इसीलिए बहुत दफा इस्तेमाल हो रहा है। तो इसका एक डेंजर सिचुएशन भी बनता है। क्या बनता है कि लोगों में ज्यादा इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है, तो कोई भी लोग, कोई भी इंसान अगर इसको प्रॉपरली डोजेज कंप्लीट ना करे और किसी भी तरीके से बैक्टीरिया में रेजिस्टेंस आए तो रेजिस्टेंस फैलेगा जरूर। और बाद में अगर आप clavam यूज करें या फिर किसी प्रकार का Amoxicillin यूज करें तो उसमें आप जो है आपके बैक्टीरिया जो है मरेगा नहीं। तो ये एक चीज हमको सोचना चाहिए, तो इसीलिए इसका इस्तेमाल डोजेज प्रॉपरली चेक करके करना चाहिए। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.